जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है पहला कुरिन्थियों की पुस्तक, उसका दूसरा अध्याय और उसका ग्यारहवां वचन। वचन कहता है, मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य के विचारों को जानता है, केवल उस मनुष्य की आत्मा के जो उसमें है। इसी प्रकार परमेश्वर के आत्मा को छोड़ परमेश्वर के विचार कोई नहीं जानता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। परमेश्वर तेरा वचन सिद्ध है और तेरे वचन में गूढ़ रहस्य है परमेश्वर। उन वचनों में परमेश्वर तू बताना चाहता है कि तू किस तरीके से हमसे बात करता है। दोस्तों, जब परमेश्वर हमें चुनता है और हम परमेश्वर के राज्य में आते हैं, हम परमेश्वर के चरणों में आते हैं और हम परमेश्वर के वचनों को समझने लगते हैं, लेकिन कभी-कभी हमारे मन में संदेह होता है, हमारे मन में कंफ्यूजन होता है कि हम क्या करें, हम किस लिए चुने गए हैं, हमें क्या करना है, हमें कौन सी सेविकाई दी गई है। लेकिन Bible कहती है, वचन कहता है, यहाँ पर हमें वचन बताता है कि मनुष्य के मन में क्या है, कौन जानता है? उसकी आत्मा। आपके मन में क्या है? आपकी आत्मा जानती है। आपकी पत्नी के मन में क्या है? आपकी पत्नी की आत्मा जानती है। आपके दोस्तों के मन में क्या है? आपके दोस्तों की आत्मा जानती है। इसीलिए परमेश्वर के मन में क्या है, परमेश्वर की आत्मा जानती है। और परमेश्वर हमसे इतना प्यार करता है कि उसने हमारी सहायता के लिए अपनी आत्मा को हमारे अंदर उड़ेला है। इसलिए दोस्तों, परमेश्वर के मन में क्या है अगर हम जानना चाहते हैं तो हम उसकी आत्मा के अधीन रहें, हम उसकी आत्मा के द्वारा चलाए गए, हम उसकी आत्मा के द्वारा अपने आप को चलाएं, अपने जीवन को चलाएं, अपने मसीह जीवन को चलाएं। जब हम अपने आप का अधिकार, अपनी बुद्धि का अधिकार, अपनी शक्ति का अधिकार, अपनी याददाश्त की शक्ति का अधिकार, जब हम अपने ज्ञान का अधिकार उस आत्मा को देंगे जो परमेश्वर की आत्मा है, और जब हम उससे कहेंगे, जब हम उससे पूछेंगे, तो वह आत्मा हमें बताएगा कि हमारे लिए परमेश्वर की इच्छा क्या है, हमारे जीवन के लिए परमेश्वर की योजना क्या है। दोस्तों, इसे जानने का बहुत सरल तरीका है, इसमें कोई भी अपवाद नहीं है, इसमें कोई भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि परमेश्वर की आत्मा आप में है। क्योंकि परमेश्वर ने कहा है कि तुम्हारी देह परमेश्वर का मंदिर है और मेरा आत्मा तुम में वास करता है। हालेलुया। इसलिए वो कहता है यिर्मयाह 33:3 में कि मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनूंगा, मैं तुझे बड़ी-बड़ी और गूढ़ बातें बताऊंगा जिन्हें तू नहीं जानता है। सोचा आपने, समझा बहन? आप जानना चाहते हैं अगर कि परमेश्वर के मन में क्या है, वो गूढ़ बातें परमेश्वर आपको बताना चाहता है। परमेश्वर खुद चाहता है कि मैं अपने रहस्य को अपने बच्चे पर प्रकट करूं। परमेश्वर खुद चाहता है कि वो योजना का रहस्य, परमेश्वर की प्लानिंग का रहस्य क्या है, वो अपने बच्चे पर प्रकट करे। इसीलिए उसने अपनी आत्मा को हमारे अंदर उड़ेला है। इसलिए संकोच मत करिए, संदेह मत करिए।
विश्वास करिए कि वो आत्मा, वो गुरु, वो प्रभु जो परमेश्वर की आत्मा है वो हमारे अंदर है और वो हमें बताएगा। दोस्तों, मैं बॉलीवुड से आता हूँ, मैं कई फिल्मों का हीरो रह चुका हूँ, कई सीरियल्स मैंने डायरेक्ट की हैं बॉलीवुड में, लेकिन तकरीबन 12 साल से मैंने इंडस्ट्री को छोड़ दिया है। और जब मैं नया नया आया था तो मुझे पता नहीं था मैं क्या करूँ, मुझे नहीं एहसास था कि मुझे क्या करना है। मैं किसी Bible स्कूल में नहीं गया, लेकिन मैंने उसकी आत्मा का सहारा लिया। मैंने उस पवित्र आत्मा के सामने घुटने टेके और उससे पूछा कि हे आत्मा, मुझे बता मैं कैसे अपने मसीह जीवन को चलाऊं, मैं कैसे अपनी ज़िंदगी को चलाऊं, मैं कोई ऐसा काम ना करूं जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। मैं परमेश्वर के सुसमाचार को दुनिया तक फैलाऊं और उसके सामर्थ्य को पाऊं जो हमारे अंदर है। हालेलुया। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे भाई, आज की सुबह आज जाइए और अपने साथ एक एक आत्मा को लेके जाइए। परमेश्वर की इच्छा है। और अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं अपने बारे में, अपनी सेविकाई के बारे में, तो घुटने टेकिए और उस आत्मा से बोलिए। वो पवित्र आत्मा जो आपके अंदर है, वो सामर्थ्य जो आपके अंदर है, वो आत्मा आपको बताएगा कि आपको क्या करना है। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं तेरे इस पवित्र सामर्थ्य वचन के लिए। परमेश्वर, तेरी आत्मा हमारे अंदर है। हम प्रार्थना करते हैं सुनने वाले हर भाई बहन को परमेश्वर आपकी आत्मा बताए कि उसको क्या करना है। अगर वो मुश्किल में उसकी मुश्किल आसान हो, अगर वो संदेह में है तो उसका विश्वास बदले परमेश्वर, उसका विश्वास बढ़े परमेश्वर, और वो संकोच करता है तो परमेश्वर उसका उसमें उन्माद और उत्साह पैदा कर दीजिए परमेश्वर, ताकि वो आपकी आत्मा के द्वारा अपने जीवन में सुख और शांति और आशीष और उस सामर्थ्य को पा सके, उस सामर्थ्य को यूज कर सके जो उसके अंदर आपने दिया है। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, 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 आमीन।